Dear friends, I welcome all of you to Vishnu classes. आज हम जो है लीनियर Regression के बारे में जानेंगे। अब आप देखो कि लीनियर Regression है क्या। ये एक तरह की ऐसी टेक्निक है जिसमें डिपेंडेंट वेरिएबल भी होता है। क्या होगा इसमें? एक डिपेंडेंट वेरिएबल होगा जो कि कॉन्टिन्यूस होगा, ठीक है, और एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा जो कि या तो कॉन्टिन्यूस होगा या फिर डिस्क्रीट होगा। तो सबसे पहले अगर डेफिनेशन की बात की जाए कि Regression क्या है, जिसमें एक डिपेंडेंट वेरिएबल होगा जो कि कॉन्टिन्यूस होगा और एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा, जहाँ तो वो कॉन्टिन्यूस होगा या तो फिर डिस्क्रीट होगा, ठीक है। और हमने क्या करना होता है, रिलेशन देखना होता है कि डिपेंडेंट का जो है इंडिपेंडेंट पे क्या रिलेशनशिप है, ठीक है। स्ट्रेट लाइन जो है उसे वैसे Regression कहा जाता है। तो अगर बाई चांस पूछा जाए पेपर में कि Regression क्या है, तो Regression जो है वो डिपेंडेंट वेरिएबल है जो कि कॉन्टिन्यूस होता है और इंडिपेंडेंट वेरिएबल है जो कि कॉन्टिन्यूस भी हो सकता है और डिस्क्रीट भी हो सकता है। फिर आगे हम देखते हैं कौन-कौन से जो है फॉर्मूलाज होते हैं Regression को सॉल्व करने के लिए। तो पहले अगर फॉर्मूले की बात की जाए जिसमें अगर हमने जो है वाई वेरिएबल वाला निकालना है तो उसमें फॉर्मूला होता है y minus m y is equals to r sigma y over sigma x into x minus m x. अब आपको इसमें क्या याद रखना है, सबसे पहले आपने ये देखना है कि अगर आपको जो है वाई वाला निकालना है तो उसमें जो सिग्मा वाई है दूसरी साइड में वही ऊपर होगा और एक्स नीचे होगा, ठीक है। और इनटू जो आपने अगर इधर वाई लिया है तो दूसरी साइड पे क्या हो जाएगा, एम एक्स वाला हो जाएगा। तो आपको याद रखना है ये formula y minus m y is equals to r sigma y over sigma x into x minus m x, ठीक है। हो गया याद ये फॉर्मूला। अब एज it is अगर आपने जो है एक्स वेरिएबल वाला निकालना है तो उसका जो है वो फॉर्मूला क्या होता है, सेम एज it is ही होता है, x minus m x is equals to r. ये है फॉर्मूला, ये आप देख सकते हो। जैसे हमने वाई वाला किया वैसे ही कि जिसमें हमने जो है Regression एक्स वेरिएबल का निकालना है वाई पर, ठीक है। पहले हमने क्या निकाला था, वाई वेरिएबल का एक्स पे निकाला था, अब हम एक्स वेरिएबल का वाई पर निकाल रहे हैं तो उसका फॉर्मूला क्या है। अभी सम नहीं करवा रही तो कंफ्यूज मत होना, अभी सिर्फ फॉर्मूलाज आपको याद करवा रही हूँ तो आपने फॉर्मूलाज ही देखने हैं अभी, ठीक है। सम के जब आप सम करेंगे तो पता चल जाएगा आपको, ठीक है। सो अगर हमने एक्स का वाई वेरिएबल पे निकालना है Regression तो उसका फॉर्मूला है x minus m x is equals to r. अब हमने पहले वाले वाई, वाई वाला निकाला था तो वाई ऊपर लिया था ना, तो अब हम एक्स वाला निकाल रहे हैं तो क्या ऊपर लेंगे, एक्स वाला, ठीक है। Sigma x over sigma y.
और साथ में क्या क्या होगा, y माइनस एम वाई, ठीक है। तो इसमें जो y है वो एक तरह से डिपेंडेंट वेरिएबल है, एम वाई जो है वो मीन है, आर हम जो है रिलेशनशिप निकालते हैं एक्स और वाई में, सिग्मा वाई जो है वो स्टैंडर्ड डेविएशन होती है डिपेंडेंट वेरिएबल की, एक्स जो है इसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, एम एक्स जो है वो क्या है, मीन है किसका, डिपेंडेंट वेरिएबल का, और सिग्मा एक्स जो है वो स्टैंडर्ड डेविएशन है किसकी, इंडिपेंडेंट वेरिएबल की। सो मेन जो है Regression की अगर आपको थोड़ा बहुत आ गया तो आप उसमें ये लिख सकते हो। अब मेन सम कैसे आता है हम ये देखते हैं। आप देखो इस सम में आपको सब सब कुछ गिवन होगा, ठीक है, और आपको जो है दो चीज़ें मिसिंग हो मिसिंग हो गई, ठीक है, जिसमें से एक जो है वो आपको जो फर्स्ट पार्ट में या सेकंड पार्ट में वो भी गिवन होगी और आपने एक चीज़ निकालनी होगी, ठीक है। अब ये जो है आप फॉर्मूला सबसे पहले सम देखो, सम क्या है, in the following data marks in history, history में मार्क्स कितने बच्चे के, एम एक्स, मतलब हिस्ट्री को एक्स से डोनेट किया है, और एम एक्स में एम एक्स है उसका सेवेंटी फाइव, सिग्मा एक्स है सिक्स, ठीक है, एज इट इज़ आर भी दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट सेवन टू, और फिर उन्होंने कहा है कि इंग्लिश में मार्क्स हैं जिसको उन्होंने वाई से जो है डिनोट किया है, और एम वाई क्या है सेवेंटी और सिग्मा वाई है एट। देखो आपको क्लियरली सारा कुछ दिया हुआ है कि एम एक्स ये है, एम वाई ये है, सिग्मा एक्स ये है, सिग्मा वाई ये है और आर ये है, ठीक है, तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। और सम क्या है, marks in English of a student whose marks in history are sixty five. हमने क्या करना है, हमने उस बच्चे के इंग्लिश के मार्क्स निकालने हैं जिसके हिस्ट्री में सिक्सटी फाइव है। अब आप देखो इंग्लिश के निकालने हैं ना, ठीक है, तो इंग्लिश वाला कौन सा है, ये वाला हुआ ना, इंग्लिश वाला हुआ ये वाला, ठीक है। तो हमने कौन सा निकालना है, वाई वाला निकालना है, इससे आपको पता चलेगा, ठीक है। उन्होंने बोला mark predict marks in English, और इंग्लिश वाला कौन सा है, वाई वाला, तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा, वाई वाला, ठीक है। Y minus M Y R sigma Y over sigma X, X minus M X, ठीक है। ये क्लैरिटी हो गई फॉर्मूले की। अब आपने क्या करना है, जो जो हमें गिवन है वो पुट करना है। एम वाई की वैल्यू देखो क्या है, सेवेंटी कर दिया पुट, ठीक है। फिर उसके बाद आप देखो डेल्टा वाई, डेल्टा वाई की वैल्यू क्या है, एट, वो भी पुट कर दी, ठीक है। फिर आर की वैल्यू क्या है, ज़ीरो पॉइंट सेवन टू, वो भी पुट कर दी, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास सिग्मा एक्स की वैल्यू भी है, वो क्या है, सिक्स, सब कुछ पुट कर दिया हमने, ठीक है। फिर उसके बाद हमने क्या किया, उसे सॉल्व कर लिया। कैसे सॉल्व किया, एट और जो सिक्स है उसको अगर कट किया तो फोर ओवर थ्री आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो है सीधे हमने किसकी वैल्यू लिखी है, एम वाई की, तो वाई माइनस सेवेंटी बन गया, ठीक है। इधर जो है ये हमारा बन गया था, हमारे पास क्या था, ज़ीरो पॉइंट सेवन टू, यहाँ पे पॉइंट है, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट सेवन टू, यहाँ पे पॉइंट नहीं बन रहा, डेसिमल नहीं बन रहा, into eight over six x minus seven five, और इधर हमारे पास क्या है, वाई माइनस सेवेंटी, ठीक है, इतना हमें दिया हुआ है। अब आप देखो कि उसमें उन्होंने ऊपर बोला था कि जिस बच्चे के हिस्ट्री के मार्क्स उन्होंने दिए हुए थे, दिए हुए थे ना, इंग्लिश के निकालने थे, हिस्ट्री के हमें दिए हुए थे। अब आप देखो इसमें जो है आपको हिस्ट्री के मार्क्स कितने दिए, सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो हिस्ट्री के मार्क्स मतलब कि आपको एक्स गिवन है, ठीक है। तो एक्स क्या है हमारे पास, सिक्सटी फाइव, ठीक है। जब आप सॉल्व करोगे, कटिंग करोगे कैलकुलेटर के साथ तो आपको पता चल जाएगा। और फिर बाद में जब आपने देखा कि हिस्ट्री के मार्क्स क्या हैं हमारे पास, सिक्सटी फाइव हैं, तो वो आपने क्या कर दिए, पुट कर दिए, ठीक है। फिर आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, टू से सब्ट्रैक्ट किया और आपका आंसर क्या आ गया, सिक्सटी पॉइंट फोर, ठीक है। तो कैलकुलेशन है एक तरह से आप कर लेना, अगर नहीं भी पता चली तो आप पूछ लेना, ठीक है। सो अब आपको इससे क्या पता चला कि जो बच्चे के मार्क्स जो हैं सिक्सटी पॉइंट फोर है, किसमें, जिसमें उसके मार्क्स सिक्सटी फाइव थे इंग्लिश में ना, सॉरी किसमें थे, हिस्ट्री में, यहाँ पे हिस्ट्री आएगा, हिस्ट्री में सिक्सटी फाइव थे तो उसके इंग्लिश में कितने मार्क्स आ गए, सिक्सटी पॉइंट फोर। समझ में आया? बहुत इजी है, एक बार करके देख लीजिएगा। नेक्स्ट अब हम देखते हैं सेम एज इट इज़ ही ऐसा हम यही सब मोस्टली आता है कि अगर बच्चे के हिस्ट्री में मार्क्स जो हैं पता करने और इंग्लिश में पता है, तो इंग्लिश वाला कौन सा है, इंग्लिश वाला तो आ, इन्होंने मार्क्स बताए हुए हैं, तो हमें किसके निकालने हैं, हिस्ट्री वाले के। तो हिस्ट्री वाला कौन सा है, एम एक्स वाला, ठीक है। तो हमने कौन सा फॉर्मूला लगा देना है, एक्स वाला, ठीक है। X minus M X R sigma X, देखो इधर एक्स है ना तो एक्स हमने ऊपर लिया है, over sigma Y, Y minus M Y, ये हमने फॉर्मूला लगा दिया, ठीक है। फॉर्मूला याद है तो सारा सम हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद हमें जो जो गिवन है, एम एक्स हमारा कितना है, एम एक्स हमें यहाँ पे गिवन है सेवेंटी फाइव, ठीक है। फिर उसके बाद हमें आर कितना गिवन था, आर है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट सेवन टू, ठीक है। फिर उसके बाद डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स हमारे पास कितना है, डेल्टा एक्स है हमारे पास सिक्स, डेल्टा वाई कितना है एट, ठीक है। सारा कुछ हमारे पास गिवन है और एम वाई था हमारे पास सेवेंटी, हमने पुट किया, ठीक है, कटिंग की पहले इस, इसकी, फिर उसके बाद जो है हमारा कटिंग करके पहले इसको कट करके इस वाले को कट करके, ठीक है, सिक्स ओवर एट को थ्री ओवर फोर कर दिया, फिर उसके बाद ज़ीरो पॉइंट सेवन टू को थ्री से मल्टीप्लाई किया, टू पॉइंट वन सिक्स आ गया और उसको जो है फोर से हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, ठीक है। फिर हमारे पास कितना आ गया, ज़ीरो पॉइंट फाइव फोर इतना आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, वाई की वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है। अब वाई की वैल्यू आप कहोगे कैसे पता चलेगी, उन्होंने बोला ना कि इंग्लिश आर फिफ्टी, ठीक है, इंग्लिश के मार्क्स जो हैं फिफ्टी हैं, उनके हमें हिस्ट्री के मार्क्स पता करने हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, अब हमने आगे इसमें जो है वाई की वैल्यू फिफ्टी पुट कर दी, ठीक है। फिफ्टी पुट करने के बाद हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हमने इसको मल्टीप्लाई किया, ठीक है। बोर्ड मास का फॉर्मूला हमेशा याद रखना है, पहले जो है डिवाइड करनी है, फिर मल्टीप्लाई करनी है, फिर एडिशन और सब्ट्रैक्शन हमेशा ही, ठीक है। मल्टीप्लाई कर लिया, ठीक है, जितना हमारे पास आया ट्वेंटी सेवन आया इनको मल्टीप्लाई करके, ठीक है। फिर उसके बाद minus thirty seven point eight as it is यहाँ पे लिख दिया। अब आप देखो इधर क्या था, माइनस सेवेंटी फाइव। अब ये जो माइनस सेवेंटी फाइव है ना, इधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस के, ठीक है, इक्वल्स टू के बाद साइन बदलता है ना, तो ये हो गया प्लस के। अब हमने जो है इसको सॉल्व कर लेना है। कैसे सॉल्व करेंगे, बोर्ड मास का फॉर्मूला जो है हमेशा याद रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सब एडिशन करेंगे, फिर सब्ट्रैक्शन करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा जो है पहले इसको एडिशन किया, फिर उसके बाद जो आया उसको सब जो है सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। देख लेंगे क्या आ, मतलब प्लस ही हो जाएगा फिर, क्योंकि साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, एडिशन करेंगे, फिर उसके बाद जो है आपका आंसर कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर पॉइंट टू। फिर आप क्या लिखोगे कि जिस बच्चे के मार्क्स जो हैं वो फिफ्टी थे, किसमें, इंग्लिश में थे ना, तो हिस्ट्री में उसके मार्क्स हैं सिक्सटी फोर पॉइंट टू। इंग्लिश में थे फिफ्टी, किसमें थे, आ, देख ही लेते हैं, तो फिफ्टी उसके इंग्लिश में थे, ठीक है। तो फिफ्टी उसके अगर इंग्लिश में हैं तो उसके हिस्ट्री में मार्क्स कितने हैं, सिक्सटी फोर पॉइंट टू। तो ये है Regression, सिर्फ इतना सा ही है। और आपको मेन इसमें क्या याद रखना है, ये दो फॉर्मूलाज, ये वाले, ठीक है, एक एक्स वाला और एक वाई वाला, ठीक है। है थोड़े सेम सेम ही है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, आपने देख लेना है किसको निकालना है, ठीक है। एक बार फिर से आपको बता देती हूँ कि अगर हिस्ट्री के हमें मार्क्स गिवन है, ठीक है, तो हमने किसके निकालने हैं, इंग्लिश के, तो हमने इंग्लिश वाला लेना है, चाहे वो एक्स वाला है चाहे वो वाई वाला है, ठीक है। अगर इसमें इंग्लिश को वाई से जो है डिनोट किया था तो हमने वाई वाला लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास क्या था, इंग्लिश के गिवन थे और हिस्ट्री के निकालने थे, तो उसके लिए हमने क्या किया है, हिस्ट्री वाले के जो हैं उनको हमने पहले लिया, मीन्स कि एक्स माइनस जो है एम एक्स वाला फॉर्मूला उसमें लगेगा, ठीक है। सिर्फ इतना याद करो, फॉर्मूला याद करो तो समझो है इजीली हो जाएगा। सो होप यही है कि आप सभी को सम समझ आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। So please like, subscribe and share this channel for more and more videos. Thank you.